जय श्री कृष्णा भक्तों, जल दान की कहानी सुनने से सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। निसंतानों को संतान प्राप्ति होती है, निर्धन धनवान होता है, रोगी रोग से मुक्त होता है। आप सभी इस कथा को ध्यान लगा करके नित्य प्रति श्रवण करें। भक्तों, पहले समय पर त्रेता युग में एक सेठ और सेठानी थी। सेठ और सेठानी दोनों ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। भगवान की पूजा पाठ करते, भगवान शिव जी का अभिषेक करते, विष्णु भगवान की पूजा करते, उनका आधा जीवन बीत गया। उनके घर में एक नौकर भी था, पैसे की कोई कमी नहीं थी। एक दिन सेठ सेठानी रो रही कि हमारे कोई संतान नहीं है, हमने बहुत उपाय किए, कोई संतान नहीं हुई। तब नौकर ने कहा कि सेठ जी, पास में साधु बाबा रहते हैं, बहुत बड़े ज्ञानी हैं, उनको बुलाकर के ले आऊं अगर आप कहें तो। सेठ जी ने आज्ञा दे दी। नौकर साधु बाबा को सम्मान के साथ लेकर के आया। सेठ सेठानी का साधु बाबा ने हाथ देखा, कहा कि सेठ जी, आपके कई जन्मों तक संतान नहीं है। सेठ सेठानी रोने लगे कि साधु बाबा, आप कोई उपाय बताएं। साधु बाबा ने कहा, सेठ जी, पिछले जन्म में तुम पुजारी थे, पूजा पाठ करते थे, तुम्हारी कन्या हुई, तुम कन्या से नफरत करते थे, कन्या पांच वर्ष की हुई, वो बीमार हो गई, तुमने उसका इलाज भी नहीं करवाया, इसलिए कन्या की मृत्यु हो गई। उसी दोष के कारण इस जन्म में तुम्हारी संतान नहीं है। तुमने पूजा पाठ दान पुण्य करे, उसके कारण तुम धनवान हुए, अच्छे कुल में जन्म लिया। सेठ जी ने कहा, साधु महाराज, मैंने कन्या की हत्या पिछले जन्म में करी, इस पाप को लेकर के मैं कैसे जीऊंगा? इससे कोई दोष को निवारण का उपाय बताएं। अब मुझे संतान की भी इच्छा नहीं है। साधु महाराज ने कहा कि एक उपाय है, आप नित्य प्रति गंगा जी किनारे नंगे पैर जाकर के आप गंगा स्नान करें और वहीं बैठकर के सुबह से शाम तक लोगों को जल का दान करें, तुम्हारे दोष अवश्य मिटेंगे। अब सेठ जी नित्य प्रति सेठानी सेठ जी गंगा स्नान जाते, गंगा स्नान करके जलदान करते, पूरा महीना उन्होंने बिता दिया। उसके कारण उनका दोष नष्ट हुआ। एक वर्ष के बाद में उनके घर कन्या का जन्म हुआ। सेठ सेठानी जो है जल दान करने लगे और पुण्य पूजा पाठ करने लगे।
इस तरह से भक्तों, कर्मों का फल भोगना पड़ता है। जल का दान करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है। कथा सुनने से सभी दोष नष्ट होते हैं, गंगा स्नान का फल प्राप्त होता है। आप सभी जो है इस कथा को शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।